फिल्म के जो शुरुआत के सीन है वो यहीं से ही लिए गए हैं। लखिया दादा यहीं से ही जाते रहते हैं। अभी यहाँ पे देखिए खेती हो रही है और जो थोड़ा ज़मीन का स्तर है अभी वो लेवलिंग हो चुकी है यहाँ पे, तो थोड़ा नीचे हो चुका है। नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारी एक नए वीडियो में। दोस्तों अभी मैं और मेरा दोस्त चेतन पहुंचे हैं राजस्थान के जयपुर ज़िले से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर एक सामोद गांव है। तो सामोद गांव में अभी हम बंदोल की नदी में खड़े हुए हैं। यहाँ से देखने पे आपको कोई नदी तो दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन एक समय पहले यहाँ पर नदी बहा करती थी और इस जगह को जो है बंदोल की नदी कहा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ नवासी के अंदर में यहाँ पे एक फिल्म बनाई गई थी जिसका नाम है बटवारा। बटवारा फिल्म की कहानी से आप भली भांति परिचित होंगे और इस फिल्म की जो कहानी है वो दिल को झंझोड़ देने वाली है। बहुत ही अच्छी इस फिल्म की स्टोरी है। तो दोस्तों फिल्म की जो शुरुआत है, शुरुआत में लखिया दादा होते हैं, वो इसी जगह से आते रहते हैं। देखिए आप, ये जो पीछे पहाड़ आपको दिखाई दे रहे हैं ना, यहीं से ही आते हैं। उस समय यहाँ पर पूरा रेगिस्तान एरिया था और अब भी ये यहाँ पर खेती होती है। तो देखिए लखिया दादा इस रोड से ही आते रहते हैं। हालांकि अभी यहाँ पर एक रोड बन चुकी है पक्की, लेकिन उस समय कुछ नहीं था। तो देखिए ये जो पीछे पहाड़ी है ना, ये पहाड़ी दिखाई देती है। फिल्म की शुरुआत का ही सीन है और बहुत ही गजब का सीन दिखाई देता है। अभी यहाँ पर बहुत परिवर्तन हो चुका है, लेकिन दृश्य यहीं से ही लिया गया है। मैं आपको ड्रोन के माध्यम से सभी जो सीन है यहाँ के मैच करवाऊंगा। तो दो दोस्तों के दोस्ती के ऊपर बनी ये फिल्म है जो अलग-अलग जाति विशेष से होते हैं। और ठाकुर विक्रम सिंह इसमें Vinod Khanna को दिखाया गया है और जो ठाकुर सुमेर सिंह है वो दिखाई देते हैं dharmendra जी। dharmendra जी की एक फिल्म पहले भी आई थी सन उन्नीस सौ पिचासी में, गुलामी, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। वो भी आ, फिल्म की जो कहानी है दिल को भाती है। तो यहाँ से जो भी सीन बटवारा के लिए गए हैं, फिलहाल बटवारा फिल्म के जितने भी दृश्य यहाँ से लिए गए हैं बंदोल की नदी से, वो मैं आपको कंप्लीट दिखाने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों को भी शेयर भी कर देना। फिल्म के एक सीन में जब लखिया दादा ऊँट गाड़ी पर जाते रहते हैं और जो गांव के किसान एक तरफ से आते रहते हैं, तो जब वो जहाँ पर मिलते हैं ना, तो एग्जैक्टली उसी जगह पर ये पहाड़ी दिखाई देती है। देखिए इस पहाड़ी के सीन को आप मैच कर सकते हैं। तो इसी जगह पे लखिया दादा और जो गांव के लोग होते हैं वो यहीं पर ही मिलते हैं। देख सकते हैं इस पहाड़ी के कट को। अभी यहाँ पर जो पेड़ है काफी बड़े-बड़े हो चुके हैं। अभी मैं पहुंच चुका हूँ फिल्म की अगली लोकेशन पर। आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो आपको पहाड़ दिखाई दे रहे हैं ना, फिल्म में इसका सीन दिखाया जाता है। और यहीं से ही जो लखिया दादा है ना, वो यहीं से ही जाते रहते हैं ऊँट गाड़ी पर, और ये पहाड़ी दिखाई देती है। तो ये जो पूरा क्षेत्र है ना, इसे बंदोल की नदी कहा जाता है। देखिए वो जो पहाड़ी स्टार्टिंग में मैंने दिखाई, वो भी आपको यहाँ से दिख रही होगी, देख सकते हैं। तो यहीं से ही सीन लिया जाता है। और अभी यहाँ पर देखिए बहुत सारे पेड़ उग चुके हैं, झाड़ियाँ उग चुकी है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे रेगिस्तान दिखाई नहीं दे रहा और कुछ जगह पे तो खेती भी हो रही है।
जबकि यहाँ पर 35 साल पहले ऐसा कुछ भी नहीं था। तो फिल्म के और भी दृश्य यहाँ से लिए गए हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक सीन में क्या होता है कि dharmendra जी एक तांगे के ऊपर अमृता सिंह जी को लेके आते रहते हैं और यहाँ पर रेगिस्तान का सीन दिखाई देता है, ठीक है। इसी जगह पर जो Vinod Khanna जी हैं, वो Vinod Khanna जी भी यहाँ पर छुप के बैठे रहते हैं एक डाकू के भेस में। और वो जो पीछे ना पहाड़ी, बेसिकली वो पहाड़ी दिखाई देती है, उसके कट को आप मैच करके देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में। तो वो पहाड़ी दिखाई देती है और Vinod Khanna जी डाकू बन के बैठे रहते हैं। फिर क्या है, वो डराने के लिए आते हैं और रियल में ही डाकू आ जाते हैं। मतलब ऐसा कहते हैं ना, शेर आया शेर आया, और फिर आ ही जाता है। तो इस प्रकार का सीन हो जाता है उनके साथ। फिर वो डाकुओं से बच बचा के जाते हैं। एक सीन यहाँ पे भी इस पहाड़ी का दिखाई देता है, उसको भी आप मैच कर सकते हैं। तो बस यहीं के ही जो सीन थे वो batwara के लिए गए थे। इसके अलावा महारकला सामोद और एक गांव है अमरसर, वहाँ पे भी इसके बहुत से सीन शूट किए गए हैं, तो आने वाली वीडियोस में आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा और जानकारी मैं यहाँ से जुड़ी आपको दे देता हूँ। ये जो जगह प्रसिद्ध है, महामाया माता जी का यहाँ पर मंदिर है काफ़ी वर्ष पुराना, और इसी जगह पर मेला भी लगता है, तो इसी जगह से ये प्रसिद्ध है। और इसके अलावा इसे बंदोल की नदी से जाना जाता है। बहुत सी फिल्में यहाँ पर शूटिंग हो चुकी है, जैसे कि करण अर्जुन, करण अर्जुन फिल्म की स्टार्टिंग भी यहीं से ही होती है। इसमें जो मारने के सीन आते हैं वो यहीं के ही आते हैं। अशोका फिल्म के आखिरी सीन को भी यहाँ पर ही शूट किया गया था, जिसमें शाहरुख खान युद्ध करते हैं। उसके अलावा जय विक्रांता फिल्म के भी कुछ दृश्य यहाँ से लिए गए हैं और भी बहुत सी फिल्में यहाँ पर शूट हुई है जिनके मैं नाम भी नहीं जानता।
इस वीडियो के अंदर में जो आपको batwara फिल्म के अंदर में गांव दिखाया गया है ना, जहां पर पंचायत होती है, जहां पे गांव के लोग बैठे रहते हैं, तो उस सीन को मैं मैच करवाने वाला हूं। उसके साथ ही फिल्म के अंदर में जो हवेली दिखाई गई है ना, वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो हवेली दिखाई गई है वो जिसमें ठाकुरों की हवेली होती है, तो वो सामोद पैलेस है और वो यहाँ से कुछ दूरी पर स्थित है। तो अभी मैं फ़िलहाल आपको गांव के सीन दिखाने वाला हूँ। तो देखिए जो पेड़ देख रहे हैं ना, इसी पेड़ का फिल्म के अंदर में सीन दिखाया गया है। इसी जगह पर लोग बैठे रहते हैं और जो ठाकुर विक्रम सिंह होते हैं ना, यानी कि Vinod Khanna, वो यहाँ पर लेटे रहते हैं एक खाट के ऊपर में। और जो dharmendra जी है वो भी उनके साथ में ही होते हैं। और फिल्म के अंदर में जो जिन्ना होती है ना, यानी कि डिम्पल कपाड़िया, तो डिम्पल कपाड़िया के जो भाई होते हैं ना, वो यहाँ पर विरोध करता रहता है ठाकुरों का, तो उसी का सीन दिखाया गया है। और यहाँ पर फिर क्या है, गांव वाले जो है ना और Vinod Khanna में झड़प हो जाती है और फिर Vinod Khanna जो है फिर dharmendra जी के साथ निकल जाते हैं। और एक जानकारी मैं और आपको दे देता हूँ, जो फिल्म के अंदर में dharmendra की जो हवेली दिखाई गई है ना, वो यही हवेली है, देख सकते हैं आप। फिल्म के टाइम पे जो ये पेंट है इसका अलग होता है इस मकान का, लेकिन अभी काफ़ी परिवर्तन यहाँ पर हो चुका है, अभी चेंज हो चुका है। तो अब मैं आपको जो है ना अगली लोकेशन दिखाने वाला हूँ जो कि सामोद हवेली की है। दोस्तों अभी मैं पहुंच चुका हूं सामोद पैलेस, देख सकते हैं यहाँ पे जो पहाड़ियों का नज़ारा है बेहद ही खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और ये ड्रोन शॉट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना। पहाड़ियों से घिरा हुआ ये पैलेस बहुत ही सुंदर दिख रहा है और फिल्म में यहाँ के सीन लिए गए हैं। तो देखिए जो ठाकुरों की हवेली होती है ना, वो यही सामोद पैलेस होता है। और इसी के अंदर में जो देवन है जो मर जाता है तो उसको यहाँ पर लेके आते हैं। देख सकते हैं मैं एरो लगा रहा हूँ तो इसी जगह पर देवन जो है वो लेटा रहता है। और बाकी जो ठाकुरों की हवेली है वो इसी जगह को दिखाया गया है। तो ये जो सामोद पैलेस है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और वर्तमान में आज ये एक होटल के रूप में है। कई फिल्में इस सामोद पैलेस में शूट भी हो चुकी है। दोस्तों कोयला फिल्म के अंदर में जो हवेली दिखाई गई है ठाकुर साहब की, वो भी यही हवेली होती है, देख सकते हैं आप। और यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे तो ऊपर की साइड में आपको एक सामोद फोर्ट दिखेगा जो कि बहुत ज़्यादा पुराना है। वर्तमान में अभी इसके अंदर में जो है ना खाली है, खंडर है, अभी इसमें कुछ ज़्यादा आपको घूमने को नहीं मिलेगा। और ये जो रास्ता है आगे पंचमुखी हनुमान जी को जा रहा है, तो ये जो है ना बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। वीर हनुमान जी का मंदिर यहाँ पर पहाड़ियों से होके 15 किलोमीटर का बहुत ही सुंदर ट्रैक है। अगर आप यहाँ आते हैं तो ज़रूर इस ट्रैक को पूरा करें।
तो आपको ये जानकारी जो है कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के बीच में शेयर भी करना, क्योंकि देखिए ऐसी पुरानी यादों भरी जानकारियाँ मैं आपको दिखाता रहता हूँ। तो फिर मिलेंगे जल्द ही नई वीडियो में नई जगह के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम।